Hello my dear students, welcome to Nishant Commerce Classes देखे दोस्तों, आज हम आपके सामने लेकर आएं लेक्चर और इंट्रस्न कैपिटल टोपिक पर पार थ्री में हम बात करेंगे दोस्तों इसका महीनिनिक है पहले हमने इंट्रस्न कैपिटल पर दो वीडियोज बना दी है second video में दोस्तो हमने आपको interest on capital calculate करने के different different methods बताये थे और with examples आपको अची तरह से समझाया था दोस्तो आज हम बात करने जा रहे है calculation of interest on capital का second case first case था दोस्तो जिसमें हमने आपको बताया था कि हमें opening capital given होती है और हम सीधा ही interest on capital निकाल लेते हैं परंतु आज मैं आपको second case कराने जा रहा हूँ इस वीडियो के थूँ जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ जब हमें opening capital नहीं दी हो तो हमने interest on capital कैसे निकालना है तो बात करते हैं second case की when opening capital is not given दोस्तो सबसे पहले आपने यह बात जाब में रखनी है interest on capital is always calculated on opening balance of capital यह सबसे important point है जो आपको हमेशा याद रखना है कि हम interest on capital जो निकालते हैं partners की capital पर वो हमने opening balance पर निकालना है मतलब हमने opening capital चाहिए तो दोस्तो कई बार क्या होता है किसी question में हमें opening capital नहीं given होती उसकी बजाए हमें closing capital given होती है तो हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमने opening capital निकालनी पड़ेगी वो कैसे निकालेगे उसके बारे में detail में बात करते हैं if closing capital is given in the question we will follow two steps तो first step दोस्तो हमने क्या करना है calculation of opening capital जैसा कि मैंने आपको बताया सबसे पहले हम opening capital निकालनी है पहले आपको बात बताते हैं सिर्फ आपको explain करने के लिए बात बता रहा हूं दोस्तों आपने no doubt नहीं करने सिर्फ समझना है यह चीज as we know that opening capital increases with net profit additional capital interest and capital and decreases with net loss drawings, interest and drawings देखे दोस्तों हमने यह बात पहले भी कई बार पड़ी है पहले भी कई बार हम इस चीज की बात कर चुके है कि जो opening capital है जो शुरू में हमने पैसा लगाया था वो कई चीजों से increase हो जाता है और कई चीजों से क्या होता है decrease अब कौन-कौन सी items है जो capital को increase करती है और capital को decrease तो increase करने वाली items यहा है अगर हमें profit होगा तो capital increase होगी अगर हम additional capital लगाएंगे मतलब और पैसा लगाएंगे तो भी capital increase होगी अगर हमने interest capital ले दिया तो भी capital increase होगी एक example देता हूँ दोस्तों suppose किजिए एक partner ने starting में बीलिस में 5 lakh रुपीज इंवेस्ट किये थे अब एंट पर उसके पता चला कि मुझे profit हुआ 1 lakh का तो हम क्या कहेंगे closing capital कितनी हो जाएगी 5 lakh प्लस 1 lakh 6 lakh तो वो कैसे बनी closing capital क्योंकि 1 lakh का profit हुआ तो profit की वज़े से capital क्या होगी increase तो दोस्तों इन बातों से capital क्या होती है increase और decrease किन किने बातों से होती है अगर हमें loss हुआ जा ड्राइंग की हमने जा हमने withdraw किया पैसा जा interest on drive इन बातों से जो opening capital हो क्या हो जाती है decrease तो आपको यह पता चल गया कौन-कौन सी बाते opening capital को increase करती है और कौन-कौन सी बाते opening capital को decrease करती है अब आपने जो formula लिखना है वो कैसे आपने या रखना है आपको closing capital question ले given होगी तो आप start कीजिए closing capital से और इस procedure को reverse कर दे क्यों क्योंकि हमें पता है opening से हम closing पर कैसे पोलते हैं जब यह concept हम follow करेंगे तो opening में यह items एड़ करके और less करके हम closing capital पर पोल जाते हैं दोस्तों तो अब हमने क्या करेंगे closing हमें given है तो सारा procedure जो यह वाला है उसको अपने reverse कर देना दोस्तों तो low से capital क्या होती थी पहले degrees अब आप क्या कर दीजिए add back क्योंकि आप पूरा procedure reverse करेंगे क्योंकि आपको opening capital ली given closing given है क्या करेंगे plus इस तक है profit additional capital इंसे capital इंक्रेश होती थी अब इनको क्या कर देना है deduct कर देना है दोस्तों तो मैंने सारा procedure क्या कर दिया reverse जो opening capital उनक्रीज कर दी वह मैंने less कर दी और जो decrease कर दी वह मैंने add कर दी तो दोस्तों अब बात करें interest in capital कि क्योंकि हमने interest in capital निकालना है दो इस पौइंट को नुर्मना कंचीदर नहीं करेंगी यहां पर फार्फ कोसें कसे और ही निकालना भी निक हो तो सकते हैं ह। चामा अब आ जह दोटेना बाइस्टी कोई अबें कैसे लिकालना है यह आपको समझाएंगे तो इससे पहले की जो इंडापल से मैंने आपको फ़र्स टू टू टो किस में इंडरेस्टाम डिया प्रकार्व मैंने आपको जब देगाने श्रींगे और एक्षांपल की और एक्स एंड या फाने सिर्फ फॉर्टी थॉरॉ इसका मीनिंग यह ओपनी कैपिटल नहीं है यह हमें कैपिटल एड़ दी हुई है क्योंकि हमारा अकाउंटी यह 31 मार्ट को क्लोज होता है तो यह हमारी क्लोजिंग कैपिटल है उसके वाल है आफ्टर डिस्टिबूशन प्रॉफिट जो एंड रिजल्ट है प्रॉफिट को डिस्टिबूट करने के बाद प्रॉफिट कि पता करनी है उसके बाद देखते कुन सी ज्यस्मेंट आ रही है ड्राइंग्स ऑफ एक्सट वाई या ट्वंटी दावड एंड टाइंट फोजन एक्स ने पूरे साल में बीस यार्प्या ड्राइंग की है और वाई में कितने की है दास्यार रुपए आपने क्या करना है इं इंटरेस्टे टरव अमिटेड गुल गए थी अब इंटरेस्टेडब निकालने को का गया है नॉर्मली कई स्टूरिंट्स करते हैं खुश हो जाते हैं इस प्रसक्राइप लिगालना है हैं तो आपका पूरा portion गल्द हो जाता है आपको marks नहीं मिलते इसलिए बता रहा हूं आपने एक एक बात को focus देना है यहां पर capital end वाली है मतलब opening capital नहीं कीवार हम interest from capital opening capital पर देते हैं तो आपने ऐसा नहीं करना जो मैंने आपको अभी बताया कि students हैं सकते आपने कैसे करना है पहले आपने opening capital नहीं है तो हम क्या करेंगे calculation of opening capital देखिए कैसे निकालेंगे opening capital जो नौर्मली students की mistakes होती है जो मैं आपको इसलिए बताता हूं कि आप दुबारा वे इस्टेक ना देरें अब अपनी कैसे निकालेंगे देखिए अब ने अभी आपको बताया कि सबसे पहले आपने क्या करना है यहां पर आप दो पार्लिस के नाम लिखने जी एक्स और वाई यहां पर लिखी एक लो मृफपाल क्या करें देखिये क्या दिया हूए है हमें अवे प्रफिट दिया हूआ है तो समझी अभी क्या होता है प्रोफिट के साथ डिएडरें और एद हो चुका है तो अब हम क्या करेंगी हम बैध चलें जालनें ओपनीं की तरफ चलें चलें है तो Christmas तो यहां पर लेस्ट वाला पूइन आगया लेस्ट अब आप सोच रहे हों कि परन्तु हमें क्या पता किसका कितना शीर है तो दोस्तों याद कीजिए पार्शन की प्रुवीजन जिसमें मैंने आपको बताया था अगर आपको कोस्टन में यह ना गिवन हो कि प्रोफिल शेरि इकुल मानेंगे तो 80,000 को हम इकुली डिस्ट्रिबूट कर देते दोस्तों तो 80,000 वह कितना पानेगा 40,000 और यहां पर भी कितना पानेगा 40,000 तो यह हो गया आपकी डिड़क्ट वाली आइटम का उस्तर अब आगे देखें क्या रही है ड्राइंग से क्या होती थी कौन सी कैपिल ओपनी कैपिल क्योंकि ओपनी यहां पर नहीं पड़ता है तो अब आप इसे क्या करतेंगे यह पहले ओरी डिड़क्ट की हुई है आप इसने वर्स्त कीजिए मतलब एड़क्ट कीजिए एड ड्रोइंग्स देखें दोस्तों कितनी ड्रोइंग्स की होना है इसके 20,000 और वाई की 10,000 तो आप आपने दोस्तों इसको सॉल्ब कर लेना है यह एड़ वाली अइटम लेस्ट एक एक ती थी तुट लैक 60,000 और 40,000 मैनस की यह कितना सा जाए 2,20000 तो दोस्तों यह आगी ओपनी कैपिटल अब आपने क्या करना है इसी तरीक्ये से वाई का कैलविट करिए 1,40 प्लस 10,150, 150 में सिर्फ 1,40 गई 1,10,000 इसकी ओपनी कैपिटल आगी अब हमारा यह फस्ट टैप जो था वो हमने क्प्लीट कर लिया जिसमें हमने आपको ओपनी कैपिटल निकाल के निफा दी दोस्तों अब आपने क्या करना है आपने स्टेक्ट फोलो करना है इसके बाद नीचे तारना है यह सेगे टेस्ट अमें लिए अब मैं तो कैल्कुलेशन ओफ इंट्रस्ट ऑन कैपिटल आपने शॉट फोन नहीं उसकरनी है आई योडी वह सिर्फ मेरे पास स्पेस की कमी है इसलिए म तो हम लेक्षेइए हैं तुलेशन लेट है टूटी थाउसेंड इंटू जो हमारा रेट है टैन परसेंट हमने मंस घिस्ट नहीं थे मश्प्रणी में छूरू में पहुंचबें फोटों कि हैं बाइस जार आप इसी तरीके से वाई का इंट्रेस्टन कैपिल लिखा लेंगे वाई की कैपिल कितनी आई है वाई लेट टैन थाउजेंड इंटू टैन परसेंड तो ये दोस्तों दिखना बने गया इलेवन थाउजेंड तो दोस्तों देखिए हमने एक सिंपल सी एख्ञामपल बना कर आपको करवा दी जिसमें आपको सबसे पहले ओपनीं कैपिल लिखा लगार लिखा ही उसके बाद हमने इंट्रेस्टन कैपिल लिखा ला अब इसके बाद हम आपको इल्यस्टिशन निम्टर सिक्स कराने जा रहे हैं दोस्तों जो आपको हाई लेवल पर ले जाएगी उसमें मैं बहुत सी नहीं बादे डालूंगा ये तो आप चुरू में इजी लेवल पर थे या आप गबराए ना इसलिए मैंने आपको सिल्फपल सा तरिक्या सिक्राया अब आपको एक कम्प्लेक्स कोशन पर द्ुखाऊंगा उसे सोल्व करेंगे उसमें भी हम क्या निकालेंगे opening capital निकालेंगे फिर interest capital निकालेंगे पर उस question में होगा क्या यहाँ पर कोई additional capital का case नहीं है उसमें additional capital भी आरेगी तो उससे क्या चेंजिस आएगी अगर additional capital भी यहाँ पर आ जाती तो आप सोदुरेंगे उने यहाँ पर क्या करना था यहाँ आपको बदा रहे हैं इलस्टिशन निपर आपके लिए इसमें हम आपको opening capital में interest on capital की और practice कराएंगे इसमें additional capital का नया point लेकर आएं जिससे आपको बदा रहे हैं कि अगर additional capital दी है paper में question में हमें तो हम कैसे solve करेंगे So let's start example number 6 Ram and Shama are partners during the year ended 31st March 2020 Their capitals were rupees 4 lakh and 3 lakh respectively जो main points है students मैंने उन्हें underlang किया हुए है द्यार में रखना और 1st October 2019 They introduced additional capital of rupees 2 lakh and 1 lakh respectively क्या हुआ students Ram and Shama are partners 31st March को उन्हें capital बता हुई है 4 lakh and 3 lakh 1 October को उन्होंने additional capital introduced कर दी 2 lakh and 1 lakh respectively उसके बाद बतारे drives दी हुई है बोद आपार्मस की 60,000 and 50,000 दोनों पार्मस की ड्राइं दी है राम ने 60,000 रुपीज भी ड्राइं की थी और शाम ने 50,000 रुपीज ड्राइं की थी Profit for the year ended 31st March 1 रुपीज बालना है जो 31st March तक हमने profit कमाया था फरमने वो कितना था बालना है आपने इंट्रस्टन के पर प्रोइड करना रहे 12% पर एनम के साथ से जो हम देना बूल गए थे तो स्टार्ट करते हैं इसका स्विशन कैसे करना है देखिए स्टूडेंड्स तो आपको यहां पर एक बात इंपॉर्टन्स बता दूं मों क्या है यहां पर ड्राइंग गया होगा calculations of opening capital क्योंकि हमें सभी को the・s होती है opening capital क्योंकि इंट्रांस को देना है किस पर दिया जाता है opening capital पर तो अब हम opening capital कैसे निकाले कि उसका प्रहोमा द्यार करते particulars इधर मैं पाइनर्स के नाम लिए तो हम दो पोल में जो बढ़ा रख लिए राम और शाम कि देखिए स्टुडेंट्स अब हमें किवन क्या है closing capital 31st मांच को दिए closing capital है तो हम स्टार्ट करते है closing capital लिए closing capital कितनी किवन है देखिए four lakh and three lakh उसके बास students क्या देखिए additional capital अब आपको पता है कि कौन-कौन क्या होगी less क्यों क्योंकि इससे क्या हुआ था opening capital फीज होती है तो हम रिवर्स करते हैं तो हम इसे less कर देंगे क्योंकि हमने opening capital की और जाना है अब additional capital कितनी किवन है students two lakh and one lakh तो इसे less करना है तो हम इसे ब्रेक्ट में show करें है उसके बाद students देखिए क्या क्योंकि होने देखिए हमने closing capital थी वह भी उतार ली उसके बाद additional capital थी वह less हो नहीं थी वह भी लिख ली उसके बाद राइं की बाद होगी थी वह भी हमने नोट कर लिया अब last mixture की बाद और यह profit की profit given है तो उसे हमने डिस्टीबूट करना था प्रोफिश्टिवेश्यों में वह हमें given नहीं है तो हम इक्वल वांते हैं तो profit को हम क्या करेंगे लैस कितना profit है वान लैक कॉंसिवेश्यों में equal यह कितना आएगा 50,000 इससे भी deduct करना था हमने और 50,000 अब हम opening capital लिकालते हैं students दे है तो अर्सर कितना है तू लैक 10,000 यह आधी राम की opening capital इसी तरीके से हम शाम की opening capital निकालते हैं थी लैक 50,000 जिसमें से 1,50,000 गया कितना बचा तू लैक तो जो शाम था उसकी opening capital कितनी है तू लैक और राम की कितनी थी तू लैक 1,000 तू लैक 10,000 तू लैक 10,000 अब सेकेंड स्टेप जो हमने करना है वो क्या है calculation of interest on capital अब हम निकालने जा रहे हैं interest on capital देखिए पहरे आप निकालेंगे राम का उसके बाद शाम का अब आपको पता है कि हम राम और शाम दोनों का interest on capital कई तरीके से निकाल सकते हैं simple method भी मैंने आपको बताया था product method भी बताया था तो फिलाल मैं यहाँ पर product method यूज कर रहा हूं आप अपनी इच्छा से कोई method यूज कर सकते हैं product method हम बनाएंगे date amount period product तो दोस्तों पहले राविका करते हैं finish बाद में शाम का calculate करेंगे तो देखिए यही कोलम हमने शाम के बनाने है date amount period product तो दोस्तों question में से information दावनी शुरू करते हैं सबसे पहले क्या लिखेंगे देखिए हमने opening capital निकाल लिए दो लों की वह आप नोडल कर लिए राम की कितनी है टूल है 10,000 और शाम की कितनी है टूल है अमाउंट की पॉल में लिए थी तो यह opening capital मतलब accounting year 31st March 2020 को close हो रहा है ओपन कब हुआ हो फर्स्ट एपरल 2019 फर्स्ट एपरल 2019 अब स्टुडेंट्स सेकंड बाद आपने क्या द्यान में रखनी है यह तो हमने लिए अब सेकंड बाद जो में है वो यह थी कि उसने कोई additional capital या withdraw किया है अगर additional capital किया है और अगर withdraw किया है तो ब्रैक्ट में मतलब माइनस में दखाएंगे तो देखिए कोशन में additional capital तो यह वनापर withdraw नहीं कि तो additional capital को हम consider करते है इसने राम ने जो है उसने 2 lakh rupees लगाई है और शाम ने कितनी कि देखिए एक अक्तूबर तो इसने भी एक टूबर को ही लगाएते पैसे तो इस नेस्ट पॉइंट विड्ड्रो की बाद additional capital को हमने लिख लिए क्या इस question में withdraw given है नहीं यह जो आप पॉइंट देखने है वो ड्राइंग्स है ड्राइंग्स को हम interest और capital निकालते time consider नहीं करते अगर इन ड्राइंग की वजाए विट्रो होता, तो मैं यहां फर इसलिल्ड करता our argent में शो करता है और विट्रो नहीं है यहां पर ड्राइंग्स है तो ड्राइंग्स को इंग् tranquille करेंगे वो तो तो स्टुडेंट्स यह आपका गाम हो गया अब आपने पीरेड और प्रड़क्ट बनाना है वो देखें कैसे बनाएंगे एक एपरल से थाटी फ़स्ट मार्च यह वारी बुक्स क्लोज होती है तो कितने मत्स बने क्याताई कि तुवैलभ्मान कुछ उसके बद टूडन एक टूबेस थाटी फर्स्ट मार्च तक शिक्सरी के इंदकाइग ऐसे इदेटर भी शिक्स तुडक्ट सब आपको इनकंप मंटिपली करनें तूला कि कर हैं दोस्तों कितना और होता है यह बनेगा आपका 25,20,000 तो उसके बाद students आपने क्या करना है 2,00,000 x 6 12,00, अब बना इजिए यह बना 37,20,000 अब आपने इंटरस्टों चैप्टर निकाल लेना है 37,20,000 x 12% पोटक्ट में दो लिखा रहे हैं तो 1 by 12 देखिए अंसर दिखना आया रुपीज 37,200 तो यह आपका इंटरस्ट ओन कैपिटल आगे है राम का कि राम को इंटरस्ट ओन कैपिटल फर्म ने कितना देना है 37,200 पएड़ आप इसी तरीके इस शाम का कल्वेट करें 2 लेट इंटू 12 कितना बना 24 लेट 1 लेट इंटू 6 कितना बना 6 लेट देखें स्टूरेंट्स आपको यह पताना कि हमने क्या करना है परड़क्ट कैसे निकालना है सिर्फ अमाउंट ओर पीरिड को मल्टिप्लाई करना है परड़क्ट बन जाता है 24 और 6 लेट इतना हुआ 30 लेट अब आप इंट्रस्टन कैपिकल निकालेंगे 30 लेट इंटू 12 परसेंट इंटू 1 वाइट वैड़क्ट अब देखें सुम्रेट लेट किता राया हुपीस 30,000 हम ने इस एक्जाम्बल में आपको राम का इंट्रस्टन कैपिकल भी निकाल के दिखा दिया और शाम का भी सबसे पहले क्या किया था ओपनिंग कैपिकल के बाद हमने क्या कि इंट्रस्टन कैपिकल निकालेंटे के लिए परड़क्ट मैंथर उस किया अगर किसी student को यह calculation इतनी करनी टफ लगती है तो वो simple method भी use कर सकता है answer दोनों method से क्या आएगा दोस्तों? same आएगा तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो में आपने मेरे साथ जिन questions की practice की है इसके साथ मिलते सम भी आप जिरूर try करेंगे जिससे आपको यह video देखने का फाइदा मिलेगा अगर आप practice नहीं करेंगे students तो फिर जितना मर्जी समय लीजिए सिर्फ समझने से आपको accounts नहीं आएगी आपको खुद practice करनी पड़ेगी अगर आप जिस चीज़ को समय रहे हैं उसकी practice साथ की साथ करेंगे तो आपको बहुत benefit मिलेगा Thanks for watching the video